परिवार के लिए जो टुकड़ों में बड़े जिनके घर लोटने का ये बहना है उस मा के लिए जिसे अपनी संतान को देखे महीनों हो जाते हैं उस परिवार के लिए जो टुकडों में बढ़ गया है ये चछट जरूरी है उस नई पौद के लिए जिसे नहीं पता कि दो कमरों से बड़ा घर भी होता है उनके लिए जिन्होंने नदियों को सिर्फ किताबों में देखा है ये चछट जरूरी है उस परंपरा को जिन्दा रखने के लिए जो समानता की वकालत करता है जो बताता है कि बिना पुरोहिद भी पूजा हो सकती है जो सिर्फ उगते सूरज को नहीं डूगते सूरज को भी सलाम करता है ये चछट जरूरी है गागर निम्बू और सुथनी जैसे फलों को जिन्दा रखने के लिए सूप और दोरा बनाने वालों के लिए ये बताने के लिए कि इस समाज में उनका भी महत्वा है ये चछट जरूरी है उन दमभी पुरुशों के लिए जो नारी को कमजोर समझते हैं ये चछट जरूरी है बेहद जरूरी